नमस्कार दोस्तों, Archana Rathod चैनल में आप सभी का स्वागत है। आशा करती हूँ आप सब ठीक होंगे, सेफ होंगे। तो चलिए आज की हमारी रेसिपी है तरई की सब्जी। तरई को कुछ लोग तोरी तोरई भी बोलते हैं। बहुत ही आसान, बहुत ही झटपट बनने वाली ये रेसिपी है, ये सब्जी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, बनाते हैं तोरी की सब्जी या फिर तरई की सब्जी। तो इसके लिए हम सबसे पहले गैस के ऊपर कढ़ाई रख देंगे। कढ़ाई में हम डालेंगे डेढ़ चम्मच ऑयल। तो यहाँ पे डेढ़ चम्मच ऑयल डाल दिया है। ऑयल को पहले तो सबसे अच्छे गरम, अच्छे से गरम कर लेना है। जब ऑयल गरम हो जाएगा उसके बाद हम इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच राई। यहाँ पे मैं छोटी वाली जो राई होती है ना उसका इस्तेमाल करूँगी। तो सब्जी में ये बहुत ही बढ़िया स्वाद लाती है, तो इसलिए मैंने छोटी वाली राई का इस्तेमाल किया है। उसके बाद हम डालेंगे आधी छोटी चम्मच, आधा छोटा चम्मच जीरा। जीरा और राई को बहुत ही अच्छे से तड़कने देना है और उसके बाद हम इसमें डालेंगे कड़ी के पत्ते, कड़ी पत्ते। उसके बाद तुरंत ही हम डालेंगे तरोई। तरोई को मैंने इस तरीके से कट करके धो लिया है। ऊपर से डालेंगे स्वादानुसार नमक और ऑयल में सबसे पहले इन तरोई को हम अच्छे से सॉफ्ट कर लेंगे या फिर आप बोल सकते हो इसको पका लेंगे। इस तरीके से चलाते हुए हमें लगभग तीन से चार मिनट लगेगा और इसमें पानी डालने की आवश्यकता नहीं। यहाँ पे आप देख सकते हो तरोई ने अपना पानी कितना सारा छोड़ दिया है। तो इस पानी में ये तरोई अच्छे से पक जाएगी। तीन चार मिनट होने के बाद यहाँ पे हम डालेंगे ये लहसुन, हरी मिर्ची और धनिया पत्ता मैंने एक ही साथ कूट लिया है। बहुत सारा धनिया पत्ता, बहुत सारी लहसुन और हरी मिर्ची डाली है और सारी चीज़ों को मैंने मिक्सी में पीस लिया था और इसके वजह से बहुत ही बढ़िया स्वाद आएगा, इसलिए थोड़ा सा ज़्यादा ही डालना है। उसके बाद हम डालेंगे हल्दी पाउडर, मिक्स करेंगे अच्छे से। तो यहाँ पे लगभग फिर से मैंने एक डेढ़ मिनट अच्छे से हरी मिर्च और लहसुन डालने के बाद भी पका लिया है और लास्ट में हम डालेंगे बस एक चम्मच मूंगफली का पाउडर। मूंगफली को भून के उसका मिक्सी में पाउडर बना लेना है, बस एक चम्मच डाल देना है और बहुत ही अच्छे से मिक्स करेंगे और ढक्कन रख के इसको हमें दो मिनट पका लेना है। ये ऑलरेडी सॉफ्ट हो चुकी है, पक चुकी है, लेकिन जो मूंगफली डाली है ना उसको भी हमें अच्छे से उसका कच्चापन जाना चाहिए, इसलिए एक डेढ़ मिनट पका लेंगे और एक डेढ़ मिनट होने के बाद ढक्कन निकाल के अच्छे से मिक्स करेंगे। और यहाँ पे ये जो ये जो सब्जी है बन के रेडी है। फिर से हम ढक्कन रखेंगे और गैस को बंद करेंगे।
और यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत ही बढ़िया सी, बहुत ही आसान, बहुत ही बेसिक चीज़ों चीज़ों से हमने सब्जी बहुत ही टेस्टी बना के रेडी की है। उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। आप इस रेसिपी रेसिपी को घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट ज़रूर करना।
अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो चलिए मिलते हैं।